टेलेविजिन और हमारा संबंध बहुत गहरा रहा है। मनरंजन के पसंदीदा साधनों से शुरू होकर हमारी जरूरतों में शामिल हो चुके इस टीवी में समय के साथ-साथ बहुत बदलाव होते चले गए और टेलेविजिन हर बार पहले से कहीं बहतर होता गया। तो दोस्तों आज हम जानेंगे टेलेविजिन से चुड़े कुछ इंटरस्टिंग फैक्स तो चलिए शुरू करते हैं। टेलेविजिन को इतिहास जगत का एक अनोखा आविशकार माना जाता है जो की विज्ञान का अध्भुद्नमूना है। इसका आविशकार J.L.Bird ने 1925 में किया था। टेलेविजिन को हिंदी में दूर दर्शन कहा जाता है क्योंकि ये दूर की वस्तू की इमेज हमारे सामने चलती हुई दिखाता है। वास्तव में टेलेविजिन की स्क्रीन पर सिर्फ इमेज ही होती है जो इतनी तेजी से बंती रहती है कि हमारी आखों को ऐसा प्रतीत होता है कि ये चल रही है। पहला टेलेविजिन स्टेशन 1928 में अमेरिका में लगाया गया था। और दुनिया की सबसे बड़ी प्रसारण कंपनी बीबीसी ने 1930 में प्रसारण कार्रे किया था। 1936 तक टेलेविजिन में 12 इंच का स्क्रीन होता था और टीवी के साथ साथ बड़े बड़े उपकरण भी होते थे। टेलेविजिन शब्द का पहली बार इस्तमाल रूस के विज्यानिक कॉंस्टेटीन पर्सकी ने किया था। पहली में शुरू किया गया था। उस समय चैनल का नाम टेलेविजिन इंडिया था। जिसका 1975 में नाम बदलकर दूरदर्शन कर दिया था। जो कि आज भी व्यापक रूप से देखा जाता है। जब दूरदर्शन की शुरुबात हुई थी। उस समय का प्रसारण हफते में सरफ तीन दिन में सरफ आधा आधा घंटा होता था। 1975 तक भारत के केवल साथ शहरों में ही टेलेविजिन की सेवाएं शुरू हो पाई थी। दोस्तों, टीवी के जिस रिमोट का बटन दबाते ही टीवी चालू हो जाता है। उस रिमोट कंट्रोल का आविशकार यूजीन पोली ने किया था। अमेरिका में 1953 में पहली बार कलर टीवी का प्रसारण किया गया था। जबकि भारत में कलर टीवी की शुरूवात 1982 में हुई थी। 1979 में अपोलो 11 मिशन का पहला टीवीशन प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट हुआ जिसे 600 मिलियन लोगों ने देखा था। 1970 तक ब्लैक औन वाइट टीवीशन ही चलता था। लेकिन 1972 तक आते आते कलर टीवीशन ने बाजार में जगह बना ली थी। शुरुवाती टीवी में कैथोड रेट ट्यूब्स यानी CRT का इस्तिमाल होता था। जिसकी वजह से ये बड़े बक्से के आकार का और बहुत भारी भी होता था। मगर आजकल LCD, LED के स्क्रीन होते हैं जो काफी पतले होते हैं। 1980 में टीवी के साथ VCR और गेम्स भी आने लगे जिससे टीवी की पॉपिलारिटी और भी वर्ती गई। दुनिया का सबसे महंगा टीवी Stuart Hughes Prestige HD Supreme Rose Edition है जो 2.25 मिलियन डॉलर का है। इस तरह टेलिवीजिन के रूपों में तेजी से बदलाव आते चले गए और अभी तो आगे भी टेलिवीजिन के दुनिया में ऐसे जोगाने वाले बदलाव होने बाकी हैं। तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंदाया हो तो जरूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगली बार ऐसी ही रोमांचक वीडियो लेकर प्रस्तत होंगा। सब्सक्राइब करें हिस्टोरिकल टीवी इंडिया यूट्यूब चैनल को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहें।